आज से संसद का मानसून सत्र शुरू हो रहा है और इस मानसून सत्र में राज्यसभा के अब तक के सबसे कम उम्र के सांसद हिस्सा लेने जा रहे हैं। Raghav Chadha है हमारे साथ, आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं। पहली बार आज संसद में कदम रखेंगे। राघव जी, बहुत बहुत आपको बधाई। इतने सबसे कम उम्र में, इतने कम उम्र में कोई राज्यसभा पहुंचता नहीं है, लोकसभा तो पहुंच जाते हैं। क्या आपने सोचा है कि क्या आप करेंगे, क्या मुद्दे उठाएंगे जिससे लोगों को लगे कि सबसे कम उम्र का लड़का जो है वो किस तरह से अपने इस पद को, इस जिम्मेदारी को निभा रहा है?
देखिए, सबसे पहले तो आज मैं अपने संसदीय पारी की शुरुआत कर रहा हूँ। गुरु महाराज के दरबार में अरदास करके आया हूँ कि गुरु साहब इतना इतना मुझे बल और समर्थ बख्शें कि मैं सही रास्ते पे, ईमानदारी की राह पे चल के पंजाब के हकों की लड़ाई संसद के भीतर लड़ सकूं और जिम्मेदारी जो मुझे मेरे नेता अरविंद केजरीवाल जी ने, मुख्यमंत्री भगवंत मान साहब ने दी है, उस जिम्मेदारी पर खरा उतरूं। तीन करोड़ पंजाबियों का जो विश्वास हमारे साथ है, आम आदमी पार्टी के साथ है, उस विश्वास पे खरा उतरूं। इसी के साथ साथ जहां तक मुद्दों की बात है, पंजाब से संबंधित कई सारे मुद्दे हम इस बार सदन में उठाने की कोशिश करेंगे, जिसमें पंजाब के पानी से लेकर पंजाब के कोयले सप्लाई तक सारे मुद्दे, पंजाब यूनिवर्सिटी के केंद्रीकरण से लेकर पंजाब की खेती तक के मुद्दे उठाने का प्रयास करेंगे। और जिन कानों ने आज आम आदमी की आवाज़ सुनना बंद कर दिया है, उन कानों तक हम आम इंसान की, आम आदमी, आम औरत की आवाज़ बन बन के उन कानों तक पहुंचने की कोशिश करेंगे।
आज से आटा, गेहूं, चावल, इन पे भी जीएसटी लग गया है।
देखिए, दो ऐसे बीमारियां इस देश को खा रही हैं दीमक की तरह, जिन पर चर्चा नहीं होती है। केंद्र सरकार ना सदन के भीतर ना सदन के बाहर इन विषयों पे चर्चा कराती है और ये दो बीमारियां आज हर कस्बे, हर पिंड, हर गांव, हर मोहल्ले, हर शहर पहुंच गई हैं। इन दो बीमारियों का नाम है महंगाई और बेरोजगारी, इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट। इन दो विषयों पर खास तौर पे एक देश का युवा होने के नाते आम आदमी पार्टी की ओर से मैं रखने की कोशिश करूंगा और इन विषयों पर बहस हो, ये रोज़मर्रा के जीवन से से लोगों के जुड़े मुद्दे हैं, इन पर चर्चा हो, ऐसी कोशिश हम करेंगे।
राष्ट्रपति चुनाव आज हो रहे हैं, वोटिंग चल रही है। आम आदमी पार्टी ने Yashwant Sinha को सपोर्ट देने का फैसला क्यों किया? क्योंकि मतलब क्या फ़ायदा है इसमें? वैसे तो विपक्ष हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी जिस तरीके की राजनीति कर रही है वो केवल ऐसा नहीं है कि विपक्ष का हिस्सा बनना चाहती है, तो फ़ायदा क्या है इसमें आम आदमी पार्टी को जो Yashwant Sinha को समर्थन देने का बिल्कुल आखिरी में फैसला किया?
देखिए, Yashwant Sinha एक बेहतरीन शख्सियत हैं और एक निष्पक्ष राष्ट्रपति साबित होंगे। आम आदमी पार्टी ने उन्हें समर्थन देने का फैसला लिया है और हम उन्हें शुभकामनाएं देते हैं और आज हम उन्हें वोट दे के कोशिश करेंगे कि इस दौड़ में आगे करें।
नहीं, अच्छी अच्छी बातें तो Draupadi Murmu के बारे में भी कही जा सकती हैं।
नहीं, वो भी एक बहुत अच्छी शख्सियत है, उनके बारे में भी अच्छी अच्छी बातें सुनी है।
<laughs>
शुभकामनाएं दोनों को, लेकिन पार्टी ने फैसला लिया है Yashwant Sinha साहब को सपोर्ट करने का, तो हम उनको सपोर्ट करेंगे।
हाँ। ठीक है, आप पंजाब से राज्यसभा सांसद हैं, अभी अभी सरकार बनी है।
एडवाइजरी कमेटी के आप चेयरमैन हैं, तो सुपर सीएम आपको कहा जा रहा है। इतनी कम उम्र में एक तरफ हम ये आपको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कि सबसे कम उम्र के राज्यसभा सांसद हैं, लेकिन दूसरी तरफ आपको सुपर सीएम भी कहा जा रहा है कि इसके जरिए दिल्ली से जो है कंट्रोल चलाया जाएगा पंजाब का।
ये विपक्ष का जो डर्टी प्रोपेगेंडा है, एजेंडा है, उसमें हमें नहीं फंसना चाहिए। विपक्ष का काम है इस प्रकार के ऊल जलूल बयान देकर कीचड़ उछालना। पंजाब सरकार, पंजाब के लोगों ने भगवंत मान साहब को चुना है। मान साहब की एक बेहतरीन सरकार पंजाब में चल रही है और आने वाले समय में जैसे आज दुनिया में केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस की बात होती है, आने वाले समय में Bhagwant Mann model of governance की बात होगी। दिल्ली मॉडल की जहाँ आज पूरी दुनिया में बात होती है, आने वाले समय में पंजाब मॉडल की बात पूरा देश और पूरी दुनिया करेगी।
विपक्ष ये तर्क दे रहा है कि दिल्ली में तो आपको किसी इस तरह की एडवाइजरी कमेटी की जरूरत नहीं पड़ी, दिल्ली में भी सरकार बनाई आप लोगों ने, लेकिन पंजाब के अंदर आप लोगों ने एडवाइजरी कमेटी बनाई।
मैं विपक्ष के इस जो ये ट्रैप है इसमें फंसना ही नहीं चाहता। किन राज्यों ने, किन राज्यों में, किन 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 राज्यों में कहाँ कहाँ कितनी कमेटियां बनी, कौन एडवाइज़र थे, किस किस मुख्यमंत्री ने छप्पन छप्पन एडवाइज़र विद कैबिनेट रैंक रखे थे, मैं उस विषय पे नहीं जा रहा।
नहीं, फिर भी मतलब अपनी तरफ से बताएं कि जरूरत क्या थी इसकी। हाँ हम्म।
प्रशांत किशोर से लेकर दुनिया जहाँ के लोगों को एडवाइज़र रखा गया, मैं उस पर नहीं जा रहा। मैं विपक्ष के इस ट्रैप में ही नहीं फंसना चाहता। हम काम करने आए हैं, काम करें।
नहीं ठीक है, विपक्ष
विपक्ष के विपक्ष के विपक्ष का सवालों का जवाब लोगों का फतवा देता है। जब लोगों का फतवा आएगा, जो आया 2022 में फैसला हो गया, 27 में आएगा फैसला हो जाएगा। हम विपक्ष के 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 प्रोपागेंडा में फंसने नहीं, लोगों के जीवन को सरल करने, बेहतर करने आए।
चलिए, नहीं, मैं इस, इस विपक्ष के आरोप नहीं, पर साधारण शब्दों में ये बनाई क्यों गई है, क्या काम होगा इसका मैं ये जानना चाहता
आपको उसका कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्यूमेंट मिला है, एक छोटी सी एक टेम्पररी एडहॉक कमेटी है जो जब जब जिस जिस समय पर एडवाइस मांगी जाएगी अपनी एडवाइस रेंडर करके जिस जिस विषय पर सरकार एडवाइस मांगेगी वो देगी और इसमें कई सारे एमिनेंट लोगों को आने वाले समय में जोड़ा जाएगा।
हूँ। हम्म। चलिए एक आखिरी सवाल, थोड़ा सा इससे हटके है <laughs> राजनीति से, कि Social Media पर भी और आपकी पार्टी में बात चल रही है, आ, शादी कब करेंगे आप?
<laughs> शादी कर लेंगे।
<laughs> क्योंकि हाँ,
आज जीवन का एक अध्याय शुरू हो रहा है, जीवन का दूसरा अध्याय भी जल्दी शुरू करेंगे और जल्द करेंगे। घर वालों का भी बहुत प्रेशर है, आप लोग भी हर interview में सवाल पूछते हैं तो आप लोगों का भी प्रेशर है।
क्योंकि क्योंकि सबसे कम उम्र में राज्यसभा तो पहुंच गए हैं, लेकिन शादी के हिसाब से उम्र काफी हो गई है मेरे ख्याल से।
अच्छा, ज़रूर करेंगे शरद जी, आप लोगों की शुभकामनाएं रहेंगी तो जल्द हो जाएगी।
<laughs> ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद और आपको हमारी शुभकामनाएं। दिल्ली से मैं Sharad Sharma, NDTV India.